सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 35 ए पर सुनवाई से पहले ही इस राज्य में कई विवादास्पद बयान सामने आ रहे हैं। Jammu Kashmir की पूर्व मुख्यमंत्री Mehbooba Mufti के बाद अब उमर अब्दुल्ला ने भी ट्वीट कर सरकार को चेतावनी भरे लहजे में कहा है कि अगर कश्मीर में इस आर्टिकल के माध्यम से कश्मीरियों के अधिकार पर कोई हमला किया गया तो ऐसा ना हो कि अरुणाचल की तरह कश्मीर के हालात भी खराब हो जाएं। हालांकि उमर अब्दुल्ला ने अपने इस ट्वीट के बाद मीडिया से कहा है कि वो सरकार को चेतावनी नहीं दे रहे बल्कि बताने की कोशिश कर रहे हैं। इससे पहले Mehbooba Mufti ने भी आर्टिकल 35 ए को लेकर कड़ी प्रतिक्रिया दी थी। आइए आपको बताते हैं आर्टिकल 35 ए को लेकर इतना विरोध क्यों हो रहा है। Jammu Kashmir में उन्नीस सौ चौवन में संविधान के अंदर संशोधन करके 35 ए की व्याख्या की गई। इस व्याख्या के तहत राज्य सरकार को अधिकार दिया गया है कि वो राज्य के अंदर नागरिक अधिकार की एक परिभाषा तय करे। इसके साथ ही इस आर्टिकल के अंदर Jammu Kashmir के लोगों को विशेष अधिकार दिए गए हैं, जिसमें Jammu Kashmir के लोगों की संपत्ति कोई दूसरे राज्य का व्यक्ति नहीं खरीद सकता। इसके साथ ही अगर Jammu Kashmir की कोई लड़की इस देश के किसी दूसरे राज्य के किसी शख्स से शादी करती है तो प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ उसका अधिकार खत्म हो जाता है। साथ ही उनके बच्चों पर भी ये नियम लागू होगा। इस आर्टिकल के अंदर कुछ विवादास्पद टिप्पणियां भी हैं जिसको लेकर बार-बार आवाज़ उठाई जा रही है। ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान बनने के बाद काफ़ी बड़ी संख्या में लोग हिंदुस्तान आए और वो लोग कश्मीर के अंदर बसे हुए हैं। ऐसे में इस आर्टिकल के माध्यम से उनके अधिकारों का हनन हो रहा है। उन्हें Jammu Kashmir में वो तमाम सुविधाएं नहीं मिल पा रही जो Jammu Kashmir के दूसरे लोगों को मिल पा रही है। आपको बता दें कि Omar Abdullah ने अपने ट्वीट में ये भी कहा है कि केंद्र सरकार राज्य के अंदर किसी तरह का दबाव इस 35 ए के माध्यम से ना बनाए। इस राज्य के अंदर अगर राज्यपाल चुनाव कराना चाहते हैं तो सिर्फ चुनाव कराएं। चुनाव के दरमियान इस आर्टिकल के माध्यम से Jammu Kashmir के लोगों के अधिकारों पर किसी भी तरह का प्रहार ना करें। आपको बता दें कि बीजेपी के चुनावी एजेंडे में हमेशा ही आर्टिकल 370 का जिक्र रहता है और 35 ए आर्टिकल 370 ए से ही जुड़ी हुई है। अब देखना यही है कि अगर अप्रैल के अंदर देश के अंदर आम चुनाव होते हैं तो उससे पहले बीजेपी धारा 370 और 35 ए के मामले में सुप्रीम कोर्ट में अपना क्या स्टैंड रख पाती है। इस पेशकश में फिलहाल के लिए इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।